सभी को नमस्कार। प्राचीन भारतीय ज्ञान मीमांसा में जिन विचारकों का महत्वपूर्ण और मौलिक योगदान है, उनमें से श्वेतकेतु का नाम स्मरणार्ह है। श्वेतकेतु उद्दालक ऋषि के पुत्र थे। उद्दालक ऋषि गौतम के वंशज अरुण ऋषि के पोते थे और उद्दालक को अपने पिता के नाम पर आरुणि भी कहा गया। अयोध धौम्य के शिष्यों में महाभारत में इनका उल्लेख आता है। उद्दालक उपनिषद काल के बड़े विचारक भी हैं। उपनिषदों में उनके विचारों का अनेकत्र उल्लेख है और श्वेतकेतु को जिस प्रकार से वे शिक्षा देते हैं परम तत्व के विषय में कि जिसको जानने से सब कुछ जान लिया जाता है, उस तत्व को क्या तुम जानते हो और कैसे उसको जाना जाता है, इसको वे उदाहरणों सहित दृष्टांतों से बताते हैं। दूसरी ओर एक और तो अयोध धौम्य के शिष्यों में महाभारत में उनका नाम है। दूसरी ओर याज्ञवल्क्य वाजसनेय और कौशितकी जैसे ऋषियों का उल्लेख उद्दालक के शिष्यों में किया जाता है। यद्यपि शतपथ ब्राह्मण में जो ब्रह्मोद्य वर्णित है और जिसकी चर्चा बृहदारण्यक उपनिषद में भी आती है, उसमें याज्ञवल्क्य के द्वारा निरुत्तर जो कर दिए जाते हैं विचारक और ज्ञानी जन, उनमें से उद्दालक का भी नाम है। छांदोग्य उपनिषद में वर्णन आता है कि उद्दालक ने ब्रह्म विद्या की शिक्षा राजा प्रवहण जैवली के पास जाकर उनसे पाई। अनेक क्षत्रिय राजा बड़े ब्रह्मज्ञानी हुए उपनिषद काल में, और जो ऋत्विक पुरोहित ब्रह्मज्ञान प्राप्त करना चाहते थे, ब्राह्मण होते हुए भी वे इन क्षत्रियों के पास विद्या के लिए, ब्रह्म विद्या के लिए जाते थे। उसमें राजा प्रवहण जैवली भी महत्वपूर्ण बड़े ब्रह्मज्ञानी हुए और उनसे उद्दालक ने ब्रह्म ज्ञान की शिक्षा प्राप्त की थी। यही उद्दालक श्वेतकेतु के पिता हैं। कुरुपांचाल देश इनका मूल स्थान कहा गया है और बृहदारण्यक उपनिषद में श्वेतकेतु का उल्लेख पांचाल देश में हुए एक ब्रह्मोद्य अर्थात शास्त्रार्थ सभा में सम्मिलित ज्ञानियों में किया गया है। कौशितकी ब्राह्मण में भी इनका और इनके पिता का, इनके पिता उद्दालक का मत पुरोहित के दायित्व के विषय में उद्धृत किया गया है और उन, इनके मत को निर्णायक मत माना गया है। श्वेतकेतु असहमत अनेक बार होते थे, प्रचलित प्रथाओं, स्वीकृत मान्यताओं को चुनौती देते थे, नए सोच वाले ऋषि थे। उस समय ब्रह्मचारियों के लिए नियम था कि वे मिठाई नहीं खाएँगे। शतपथ ब्राह्मण में वर्णन आता है कि श्वेतकेतु ने अपने अध्ययन काल में ही शहद का सेवन, मधु का सेवन करके इस नियम को तोड़ा। और गोपथ ब्राह्मण तथा शांखायन ब्राह्मण में भी उनके इस कार्य का या इस विरोध स्वरूप किए गए कार्य का वर्णन है। ऐसा लगता है कि श्वेतकेतु अनेक क्षेत्रों में नई मान्यताएँ स्थापित करने वाले ज्ञानी थे और नए उपक्रम वे करते थे। बृहदारण्यक उपनिषद में ही श्वेतकेतु का वर्णन राजा प्रवहण जैवली और जनक इन दोनों के साथ हुए संवादों के संदर्भ में भी किया गया है। और श्वेतकेतु ने आगे चलकर के अपने ही पिता की यज्ञ परायणता को, कर्म जो उनका है यज्ञ परक, उसको चुनौती उन्होंने दी और उसकी विधि जिस प्रकार से पिता करते आ रहे थे उसका खंडन उन्होंने किया। और आपस्तंभ धर्म सूत्र में भी श्वेतकेतु का वर्णन आता है। श्वेतकेतु की बहन सुजाता हैं। कहोटक ऋषि से सुजाता का विवाह हुआ था और अष्टावक्र उनके संतान हुई सुजाता और कहोटक के। अष्टावक्र का संदर्भ महाभारत में बंदी के साथ जो शास्त्रार्थ हुआ जनक की सभा में, उसके संदर्भ में विस्तार से जो शास्त्रार्थ है उसके विस्तृत वर्णन के साथ किया गया है। और अष्टावक्र की शिक्षा दीक्षा उद्दालक के आश्रम में हुई और श्वेतकेतु उनके सहपाठी थे। श्वेतकेतु के साथ उन्होंने अष्टावक्र ने भी उद्दालक से शिक्षा प्राप्त की। और ऐसा अनेक उल्लेखों से लगता है कि श्वेतकेतु अपने बाल्यकाल में और किशोरावस्था में और युवावस्था में कुछ अहमन्य थे, कुछ चिड़चिड़े थे, कुछ ईर्ष्यालु ईर्ष्यालु स्वभाव के रहे होंगे। उद्दालक ने उनसे कहा कि हम दोनों पिता पुत्र चलते हैं और राजा प्रवहण जैवली के पास जाकर ब्रह्म विद्या सीख करके आते हैं।
तो श्वेतकेतु ने कहा कि मुझे किसी से ब्रह्म विद्या नहीं सीखना है और वो नहीं गए। याज्ञिक विधि विधानों की उनकी विशेषता थी, याज्ञिक विधि विधानों की जो उनकी विशेषता थी उस पर उनको गर्व भी था। और इसीलिए जब चातुकर्ण नामक ऋषि को काशी, कोसल और विदेह के राजाओं ने एक साथ अपना पुरोहित बना लिया तो श्वेतकेतु ने इस पर अपनी अप्रसन्नता प्रकट की अपने पिता के सामने। उद्दालक आरंभ में कर्मकांडी, याज्ञिक पुरोहित रहे, परंतु ब्रह्मज्ञान की तरफ़ उनका झुकाव हुआ। प्रवहण जैवली से उन्होंने ब्रह्मज्ञान जब प्राप्त किया तो उसके चिंतन और मनन में वे लगे रहने लगे, वीतराग हो गए। तब बेटे से भी उन्होंने कहा कि एक ऋषि को भौतिक ऐश्वर्य के स्थान पर ज्ञान और विवेक प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए। और श्वेतकेतु यहाँ भी बहस करते हैं अपने पिता से। महाभारत में श्वेतकेतु का वर्णन अनेकत्र आता है और महाभारत में यह भी कहा गया है कि यह श्वेतकेतु उद्दालक ऋषि, जो कि अरुण ऋषि के पुत्र हैं, उनके पुत्र हैं, उद्दालक आरुणि के ये पुत्र हैं। इसलिए उपनिषदों में शतपथ ब्राह्मण, कौषीतकि ब्राह्मण आदि ब्राह्मण ग्रंथों में वर्णित जो उद्दालक और श्वेतकेतु हैं, वे ही महाभारत में उद्दालक आरुणि और श्वेतकेतु के रूप में वर्णित हैं, यह तो स्पष्ट होता है। और छांदोग्य उपनिषद के षष्ठ अध्याय में जो श्वेतकेतु की कथा है, उसको चरक ने संधाय संभाषा कहा है। दो गुरु जनों, दो ज्ञानी जनों में गुरु और शिष्य के बीच में जो विमर्श होता है, वह संधाय संभाषा है। तत्व ज्ञान कराने के लिए प्रश्न करना और प्रश्नोत्तर की शैली में फिर ज्ञान प्रदान करना, उस प्रकार के संवाद का, वाद का यह उत्तम उदाहरण है, ऐसा चरक कहते हैं। महाभारत में सुवर्चला के साथ उनका विवाह किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से सुवर्चला के पास वे गए जो कि ब्रह्मवादिनी थी, यह शांति पर्व में वर्णित है, उसकी चर्चा मैंने अन्यत्र की है। और जो ब्रह्मवादिनियाँ हुई उनमें सुवर्चला उपनिषद काल की एक बड़ी ब्रह्मवादिनी है, जिसका, जिसकी कथा महाभारत में भी है। कामसूत्र में सुवर्चला का, कामसूत्र में श्वेतकेतु का उल्लेख कामसूत्र के, कामशास्त्र के कामशास्त्र के एक आचार्य के रूप में आता है और आद्य प्रणेता कामशास्त्र के वे कहे गए हैं। पहले अधिकरण के पहले अध्याय में ही वात्स्यायन बताते हैं कि प्रजापतिर ही प्रजा सृष्ट्वा तासाम स्थिति निबंधनम त्रिवर्गस्य साधनम अध्यायानाम शतसहस्रेण अग्रे प्रोवाच। प्रजापति ने प्रजाओं की सृष्टि की और धर्म, अर्थ और काम इन तीन पुरुषार्थों को लेकर के उन्होंने शत सहस्र अध्यायों का महाग्रंथ मनुष्य जाति को दिया।
अब इतना बड़ा तीनों पुरुषार्थों को शत सहस्र एक लाख पद्यों, एक लाख अध्यायों का वह ग्रंथ था, उसको लेकर के उसके एक एक देशीय प्रकरणों को ले लेकर के और धर्मशास्त्र स्वयंभू मनु ने लिखा, ऐसा वात्स्यायन बताते हैं। अर्थशास्त्र बृहस्पति ने लिखा और महादेव के अनुचर नंदी ने एक सहस्र अध्यायों का काम सूत्र लिखा। उसी प्रजापति के त्रिवर्ग साधनभूत जो महाग्रंथ था उसको नंदी ने एक सहस्र अध्यायों में कामसूत्र उससे अलग करके और उसका प्रणयन किया और उसी को फिर 500 अध्यायों में श्वेतकेतु ने संक्षिप्त किया। तो तस्य एक देशिकम मनु स्वयंभुवो धर्माधिकारिकम पृथक चकार बृहस्पतिरर्थाधिकारिकम। महादेवानुचरश्च नंदी सहस्रेण अध्यायानां पृथक कामसूत्रं प्रोवाच। तदेव तु पंचभिरध्याय शतैः औद्दालकी श्वेतकेतु संचिक्षेप। नंदी प्रणीत एक सहस्र अध्यायों के कामशास्त्र ग्रंथ को श्वेतकेतु ने संक्षिप्त में पाँच सौ अध्यायों में यह ग्रंथ तैयार किया। यह ग्रंथ तो श्वेतकेतु का प्राप्त नहीं होता है। कहना कठिन है कि ये कथा ही वात्स्यायन के यहाँ, वात्स्यायन के समय तक चली आ रही है या सचमुच में इतना महान ग्रंथ 500 अध्यायों का श्वेतकेतु ने लिखा था, इसकी प्रमाणों से संपुष्टि नहीं की जा सकती है। पर वात्स्यायन परंपरा बता रहे हैं तो प्रजापति से आरंभ होती है उसमें। त्रिवर्ग साधनभूत, त्रिवर्ग प्रतिपादक जो बड़ा ग्रंथ एक लाख श्लोकों का, एक लाख एक लाख अध्यायों का उन्होंने लिखा था, उसके अलग अलग प्रकरणों को लेकर अलग अलग ग्रंथ लिखे गए। उसमें से श्वेतकेतु पहले मनुष्य जाति के आचार्य हैं जिन्होंने कि कामशास्त्र पर ग्रंथ लिखा, परंतु कामशास्त्र पर विचार श्वेतकेतु ने किया था, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। तो उपनिषदों से भी प्रमाणित होता है, क्योंकि उद्दालक काम काम शास्त्र जो एक बताते हैं, उसकी चर्चा मैंने उपनिषदों में काम शास्त्र की की परंपरा इस अपने वक्तव्य में इसी YouTube के चैनल पर की है। तो यह पिता पुत्र दोनों के पास ब्रह्म ज्ञान की और कर्मकांड की और कामशास्त्र की परंपरा है। और श्वेतकेतु कामशास्त्र के भी आचार्य हैं, ब्रह्मज्ञानी भी हैं और समाज शास्त्री भी वे हैं, क्योंकि समाज के व्यवस्थित संचालन के लिए वे कुछ व्यवस्थाएँ बनाते हैं। उसका प्रमाण हमको महाभारत में मिलता है। महाभारत के आदि पर्व में अध्याय 110 में कुंती और पांडु के बीच संवाद है, जिसमें निस्संतान दंपति की क्या नियति होती है और नियोग की क्या आवश्यकता है यदि दंपति को पुत्र प्राप्ति नहीं हो रही हो हो रही है। और इस, इसको प्रतिपादित करके पांडु उनसे कहते हैं कि चूँकि मुझसे पुत्र नहीं हो सकता है, इसलिए तुम किसी पुरुष से संयोग करके और पुत्र प्राप्त करो ताकि वंश मेरा चल सके। इस पर कुंती कहती हैं कि ऐसा तो अधर्म होगा। तब पांडु उनको समझाते हैं। और एक लंबा संवाद अध्याय 110 में पांडु का है कि प्राचीन काल में तो स्त्रियों को अनुमति थी कि वे स्वच्छंद व्यवहार कर सकती थी, विवाह के पश्चात भी अन्य पुरुषों से संबंध बना सकती थी। और उसी क्रम में एक अध्याय 113 में मातृसत्ताक व्यवस्थाएँ जो प्राचीन समाजों में हैं, उनकी बात पांडु करते हैं। और उसके आगे कहते हैं कि इन समाजों में स्त्रियाँ जिस पुरुष के साथ चाहें जा सकती थीं, उसके साथ संबंध स्थापित कर सकती थीं। और इसी में कभी-कभी कुछ अनुचित व्यवहार के भी प्रकरण आए, स्त्रियों की ओर से नहीं, पुरुषों की ओर से। इसका प्रसंग, इसका एक उदाहरण देते हुए पांडु कहते हैं अध्याय 113 में कि श्वेतकेतु ने देखा कि अब उसकी माता को कोई ऋषि उठा करके ले जा रहे हैं। यह प्रसंग है अध्याय 113 में पांडु बताते हैं। इसको मैं मूल महाभारत में जिस प्रकार से है उसको लेते हुए और इस चर्चा का समापन करूँगा। उससे यह पता चलता है कि किस प्रकार से एक ऋषि जो ब्रह्मज्ञानी भी है, तत्ववेत्ता भी है और याज्ञिक कर्मकांड में भी अधिकार रखता है और उस पर बहस कर सकता है, वह समाज विज्ञान और कामशास्त्र, स्त्री पुरुष के संबंध, इनके विषय में भी आधिकारिक रूप से व्यवस्थाएँ बनाता है और उस पर चिंतन करता है। यह महाभारत आदि पर्व के 113वें अध्याय में पांडु कुंती को बताते हैं। पांडु कहते हैं कि आदिम समाज में तो स्त्रियाँ अनावृत रहा करती थी। अनावृता किलासन अनावृता किल स्त्री आसन वरानने कामचार विहारिण्य स्वतंत्राश्चारुलोचने। तासां व्युच्चरमाणानां कौमारात् सुभगे पतीन् नाधर्मो भूत वरारोहे सही धर्म पुरा भवत। इस प्रकार से विचरण करती हुई उन स्त्रियों के लिए वे अनेक पतियों के पास भी यदि जाती थीं तो अधर्म नहीं होता था, क्योंकि प्राचीन काल में आदिम समाज में वही धर्म था। ऐसा बताते हैं, तम चैव धर्मम पौराणम तिर्यग्योनि गताः प्रजाः अद्याप्यनुविधीयन्ते कामद्वेष विवर्जिताः। और कुछ प्रजाओं में अभी भी यह धर्म चला आ रहा है, उनमें काम और द्वेष नहीं हुआ करता है इसके कारण, और उसका पालन वे करती हैं। पुराण दृष्टो धर्मोयम पूज्यते च महर्षि भी पहले से चला आ रहा यह भी धर्म है जिसका आदर महर्षि करते हैं। कहते हैं आगे सातवें श्लोक में कि उत्तर कुरु में जो हिमालय के उस पार के प्रदेश और हिमालय के पर्वत तराई के प्रदेश, उनमें यह अभी भी प्रथा चली आ रही है। जैसा हम देखते हैं कि हिमाचल प्रदेश के कुछ आदिवासी जो समुदाय हैं, उनमें बहुपतित्व की प्रथा अत्यंत प्राचीन काल से अभी तक चली आ रही है। वो वैदिक काल के समाज हैं और पांडु कहते हैं कि स्त्री नाम अनुग्रह करा सही धर्म सनातन। स्त्रियों के प्रति अनुग्रह करने वाला यह सनातन धर्म है, इसमें उनके प्रति अन्याय नहीं है। अस्मिन् लोके नचिरान मर्यादेयम शुचिस्मिते स्थापिता येन यस्माच्च तन्मे विस्तरतः शृणु। लेकिन हमारा यह जो लोक है, उत्तर कुरु और हिमालय के प्रदेशों के नीचे जो आर्यावर्त मध्य देश है, उसमें नचिरात अभी अभी कुछ समय पहले ही है शुचिस्मिते यह मर्यादा स्थापित की एक ज्ञानी ने। स्थापिता ये न यस्माच्च तन्मे विस्तरतः शृणु। और जिसने जिस कारण से यह मर्यादा स्थापित की, उसको मैं विस्तार से तुम्हें बताता हूँ। ऐसा कुंती से पांडु कहते हैं। बभूवोद्दालको नाम महर्षि रीति न श्रुतम श्वेत केतु रीति पुत्रस्तस्या भवन मुनि। उद्दालक नाम के महर्षि थे श्वेतकेतु नाम के मुनि, उनके पुत्र भे। मर्यादेयम कृता तेन मानुषेष्विति न श्रुतम। उन्होंने यह मर्यादा मनुष्यों के बीच में स्थापित की। कोपात कमल पत्राक्षी यहाँ भी कुछ क्रोधी बताया गया है श्वेत केतु को। तो उन्होंने मनुष्य समाज में यह मर्यादा स्थापित की। एक बार जब उनको क्रोध हुआ और जिस कारण से क्रोध हुआ, यदर्थम तन निबोध में उसको तुम मुझसे समझो। श्वेत केतो किल पुरा समक्षम मातरम पितुः जग्राह ब्राह्मण पाणौ गच्छाव इति चा प्रभीत। श्वेत केतु के सामने ही और पितु समक्षम और पिता के सामने तस्य मातरम ब्राह्मण पाणौ जग्राह। उनकी माता को किसी ब्राह्मण ने हाथ से पकड़ लिया, उनकी माता का हाथ पकड़ लिया और उससे कहा कि चलिए, चलो। ऋषिपुत्रस्ततः कोपम चकारा।
चकारामर्षितस्तदा, अमर्ष उनको हुआ, तीव्र क्रोध हुआ ऋषिपुत्र श्वेत केतु को। और अमर्ष में भर करके, वैमनस्य और क्रोध में भर करके उन्होंने मातरम ताम तथा दृष्ट्वा नीयमानाम बलादिव, जैसे बलपूर्वक ले जा रहे हों उनकी माता को, ऐसी स्थिति में उन्होंने देख करके, क्रुद्ध होकर के, क्रुद्धम तम तो पिता दृष्ट्वा, अमर्षित होकर के उन्होंने क्रोध किया। ऐसा बारहवें श्लोक में कहा गया है, क्रुद्धम तम तो पिता दृष्ट्वा श्वेत केतुमुवाच। उनको क्रुद्ध देख करके उनके पिता ने कहा, उनके पिता को कोई क्रोध नहीं आया। बेटे को उन्होंने समझाया, माता तो कोपम कार्षिस्तम एष धर्म सनातन। हे पुत्र, तुम क्रोध मत करो, यह सनातन धर्म है। अनावृता ही सर्वेशम वर्णानाम अंगना भुवि। इस धरती पर सभी वर्णों की स्त्रियाँ अनावृत हैं, सबके लिए उपलब्ध हो सकती हैं। और यथा गाव स्थितास्तात स्वे स्वे वर्णे तथा प्रजा। जिस प्रकार से गायें हैं, उस प्रकार से वे हैं। और अपने अपने वर्णों की सब स्त्रियाँ उनके वर्णों के पुरुषों के लिए इस प्रकार से उपलब्ध हो सकती हैं। ऋषिपुत्रोथ तम धर्मम श्वेत केतुर्न चक्षमे। ऋषिपुत्र श्वेत केतु ने इस धर्म को सहन नहीं किया, उनको बर्दाश्त नहीं हुआ। चकार चैव मर्यादा इमाम स्त्री पुंसयोर भुवि। उन्होंने स्त्री और पुरुष दोनों के लिए यह मर्यादा स्थापित की। उन्होंने कहा कि मैं भी ऋषि हूँ, मैं ऋषि हूँ इसलिए विधान में निर्मित कर सकता हूँ, धर्मशास्त्र समाजशास्त्र में बना सकता हूँ, समाज की व्यवस्था में बना सकता हूँ। तो मैं घोषणा करता हूँ कि आज से व्यवस्था यह बदलती है, जिसको आप सनातन धर्म सबके लिए बता रहे हैं वो अब नहीं रहेगा उस प्रकार से। मानुषेषु महाभागे न त्वेवान्येषु जंतुषु तदा प्रभृति मर्यादा स्थितेयमिति न श्रुतम। उन्होंने फिर यह मर्यादा स्थापित की कि आज से कोई भी पुरुष किसी की पत्नी को इस तरह से नहीं ले जा सकेगा और किसी की परिणीता पत्नी अन्य किसी पुरुष से संबंध स्थापित नहीं कर सकेगा। केवल मनुष्य समाज के लिए उन्होंने मर्यादा स्थापित की, अन्य जंतुओं के लिए उन्होंने यह मर्यादा स्थापित नहीं की। तदा प्रभृति मर्यादा स्थितेयमिति न श्रुतम। तब से लगा करके यह मर्यादा चली आ रही है, ऐसा मैंने सुना है। ऐसा पांडु कुंती को बताते हैं और बताते हैं कि यह मर्यादा जो श्वेतकेतु ने स्थापित की है और जो चली आ रही है वह इस प्रकार की है। विचरंत्या पतिम नार्या अद्य प्रभृति अद्य प्रभृति पातकम। पति का व्युच्चरण करने वाली नारी के लिए पाप होगा आज से, ऐसा उन्होंने कहा। पति के प्रति जो अपना नैष्ठिक संबंध है, पातिव्रत्य है, उसका उल्लंघन कोई नारी यदि करेगी तो पाप होगा। भ्रूण हत्या कृतम पापम भविष्यत्य सुखावहम। भ्रूण हत्या से जो पाप लगता है, असुखावह या दुखदाई पाप, वह उसको लगेगा। भ्रूण हत्या कितना बड़ा पाप माना जाता था, यह इससे हम समझ सकते हैं। लेकिन हमारे समाज में भ्रूण हत्या प्रचलित रही है, अभी तक प्रचलित रही है, अभी भी होती है, चोरी छिपे होती है। भार्याम तथा व्युच्चरतः कौमारीं ब्रह्मचारिणीं पतिव्रता मेतदेव भविता पातकम भुवि, पतिव्रता मेतदेव भविता पातकम भुवि। और पतिव्रता भार्या का व्युच्चरण यदि कोई जो कि कौमारी है, ब्रह्मचारिणी है और उससे विवाह कर लिया है, उसके प्रति यदि व्युच्चरण करता है अन्य स्त्री से संबंध स्थापित करके और व्यतिक्रम करता है, व्यभिचार करता है अन्य के साथ, तो पुरुष के लिए भी यह पातक होगा। पर उसमें एक संशोधन श्वेतकेतु ने और जोड़ा था। अब ये श्वेतकेतु का तो ग्रंथ प्राप्त नहीं होता है, तो पांडु जैसा बताते हैं वैसा ही उन्होंने विधान बनाया होगा, उन्होंने व्यवस्था दी होगी, वह किसी धर्मशास्त्र में श्वेतकेतु के नाम से या तो उद्धृत किया गया है या श्वेतकेतु ने जो ग्रंथ लिखा था उसमें वह रहा होगा, पर इसका कोई मूल नहीं प्राप्त होता है महाभारत के अतिरिक्त। इसलिए पत्या नियुक्त्या पत्या नियुक्ता या चैव पत्न्यपर पत्न्यपत्यार्थमेव च न करिष्यति तस्याश्च भविष्यदेत देव ही। पांडु यहाँ कहते हैं कि कोई पति यदि नियुक्त करे कि मैं अमुक पुरुष के साथ तुम्हें संबंध स्थापित करने के लिए अनुमति देता हूं या नियोजित करता हूं, तो नियोग शब्द का जो अर्थ है कि नियोजित किया गया है संबंध स्थापित करने के लिए किसी स्त्री को किसी अन्य पुरुष के साथ में, तो पति के द्वारा नियुक्त की गई पत्नी अपत्य के लिए, अन्य किसी प्रयोजन के लिए नहीं, संतान के लिए यदि कोई नियोजित की गई है पत्नी पति के द्वारा, तो वह उसकी आज्ञा का पालन यदि नहीं करेगी तो उसको भी भ्रूण हत्या का पाप और महापातक लगेगा। इति तेन पुरा भीरु मर्यादा स्थापिता बलात्। बलपूर्वक अपने तपस सामर्थ्य से श्वेतकेतु ने प्राचीन सारी मर्यादाओं को अपास्त करके उनको तोड़ते हुए यह मर्यादा स्थापित की। उद्दालकस्य पुत्रेण धर्म्या वै श्वेतकेतुना। उद्दालक के पुत्र श्वेतकेतु ने यह मर्यादा स्थापित की जो कि धर्म सम्मत है। तब से मर्यादा चली आ रही है। उसके पश्चात पांडु अनेक उदाहरण देते हैं जो श्वेतकेतु के पश्चात नियोग के उदाहरण हैं कि सौदास।
जो पति थे, उन्होंने अपनी पत्नी मदयंती को नियोजित किया गुरु वशिष्ठ के साथ संबंध स्थापित करने के लिए। अश्मक नाम के उनके पुत्र हुए और फिर बताते हैं कि हे कमलेक्षणे कुंती, हमारा भी जन्म इसी नियोग से हुआ है। हम धर्म सम्मत संतान फिर भी हैं, धृतराष्ट्र मेरे बड़े भाई और मैं, हम दोनों भी तो नियोग से उत्पन्न पिताओं की संतान हैं और नियोग जन्म, नियोग से ही हमारा जन्म भी हुआ है। इस प्रकार से अस्माकमपि ते जन्म विदितम कमलेक्षणे, तुम तो जानती हो कि हम लोगों का भी जन्म किस प्रकार से हुआ है। इस प्रकार से कुंती से अनुरोध करते हैं पांडु कि इन सब प्राचीन व्यवस्थाओं, धर्म व्यवस्थाओं पर विचार करके मैं तुम्हें, मैं तुमसे अनुरोध करता हूँ कि तुम नियोग के द्वारा किसी पुरुष से संबंध स्थापित करो। इस प्रकार से यह जो 113वें अध्याय में आदि पर्व के पांडु और कुंती का संवाद है, उसमें प्राचीन भारत में नियोग की व्यवस्था और अत्यंत प्राचीन काल में आदिम समाजों में जो मातृसत्ताक समाजों में स्त्रियों को स्वातंत्र्य रहा है, उसके संबंध में जानकारी मिलती है और तत्पश्चात श्वेतकेतु जिस प्रकार से व्यवस्थाएँ बनाते हैं और वे उससे एक प्रकार से समाज में क्रांति दृष्टा समाज शास्त्री के रूप में कुछ विधान बनाते हैं, उसमें वे नियोग का विधान भी बनाते हैं और दाम्पत्य संबंधों की जो मर्यादा है उसके संबंध में भी विधान बनाते हैं। इससे श्वेतकेतु एक बड़े धर्मशास्त्री, समाजशास्त्री, काम शास्त्र के विशारद और ब्रह्मज्ञानी इतने रूपों में इन सारे उल्लेखों से सामने आते हैं। इतना ही कहकर के मैं आज के इस वक्तव्य को समाप्त करता हूँ। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।